Hello everyone, welcome to study spot. आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं cilapattikaram को, जिसे ओरिजिनली लिखा था Ilango Adigal ने और इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया है R Parthasarthy के द्वारा। आर का यहाँ पर मतलब है राजगोपाल पार्थसारथी। तो सबसे पहले हम लोग इसके इंट्रोडक्शन को पढ़ेंगे, उसके बाद themes को, इसके समरी को, इसके कंक्लूजन को। तो यहाँ पे हमारा इंट्रोडक्शन टू the play, यहाँ पे प्ले नहीं पोयम होगा क्योंकि ये एक प्ले नहीं बल्कि एक पोयम है। Cilappatikaram is an ancient Tamil epic poem written by Ilango Adigal. ये जो cilapattikaram है ये एक ancient Tamil poem है और ये एक epic poem है, ये एक महाकाव्य है जिसे Ilango Adigal ने लिखा था। It's one of the five great epics of Tamil literature and is considered a classic in Indian literature. और ये जो पोयम है ये जो पांच ग्रेट पोएम्स है साउथ इंडिया की उनमें से एक मानी जाती है। इसे इंडियन क्लासिकल लिटरेचर में काफ़ी इम्पोर्टेंट समझा जाता है, काफ़ी इम्पोर्टेंस दी जाती है उसे। और अभी हमने जो बताया आपको कि पांच ग्रेट जो पोएम्स है साउथ इंडिया के उनमें से एक है cilapattikaram. तो cilapattikaram के अलावा और जो चार ग्रेट पोएम्स है उनके नाम है Manimekhalai, Civaka Cintamani, ValayaPathi, Kuntalakeci. The title Cilappatikaram translate to the tale of an anklet referring to a central motif in the story. और ये जो टाइटल है cilapattikaram, कई बार यहाँ पे ऐसा ना लिख करके सी भी लिखा जाता है। तो ये जो टाइटल है cilapattikaram, इसे जब R Parthasarthy ने इंग्लिश में ट्रांसलेट किया तो उन्होंने इसका टाइटल रखा The Tale of an Anklet, जो कि रेफर करता है इसके central motif को, इसके सेंट्रल थीम को। It has 5270 lines और इस पोएम में टोटल 5270 लाइंस हैं। It is divided into three chapters named Puharkkandam, जिसमें 10 cantos हैं, दूसरा है Maduraikkandam जिसमें 13 cantos हैं और तीसरा है Vanchikkandam जिसमें 7 cantos हैं। तो ये जो epic poem है इसे 3 चैप्टर्स में डिवाइड किया गया है। अब हम लोग देखते हैं इंट्रोडक्शन टू the writer. यहाँ पे राइटर ना लिख करके अगर पोएट लिखा जाए तो ज़्यादा सुटेबल होगा। Ilango Adigal is believed to have lived during the Sangam period in ancient Tamil Nadu, India. तो जो पोएट है हमारे Ilango Adigal, ये हमारे रियल पोएट है और जो R Parthasarthy थे उन्होंने उसे ट्रांसलेट किया था, ये आपको ध्यान में रखना है। तो जो हमारे पोएट है Ilango Adigal, ये संगम पीरियड में रह रहे थे एंशिएंट तमिलनाडु में, जो कि इंडिया में है।
He is traditionally considered the brother of the Chera dynasty king Chera Senguttuvan. Cilappatikaram is his most famous work, showcasing his literary prowess and cultural insights. Ilango Adigal जो है वो चेरा किंगडम जो थे सेंगुटुवन उसके भाई थे, और जो पोएम है cilapattikaram वो उनका मोस्ट फेमस वर्क समझा जाता है Ilango Adigal का, जो कि हमें दिखाता है उनके लिटरेरी कौशल को, लिटरेरी प्रोवेस को और कल्चरल इंसाइट्स को, मतलब कि सांस्कृतिक गहराइयों को। इसके बाद हम लोग पहले थोड़ा सा इसके title significance को समझ लेते हैं कि ये जो टाइटल है cilapattikaram, इसका क्या सिग्निफिकेंस है, क्या महत्व है। The title Cilappatikaram means the tale of an anklet. ये जो टाइटल है cilapattikaram, इसका मतलब है एक कहानी जो कि एक एंकलेट के बारे में है। एंकलेट मीन्स होता है पायल। The anklet is important in the story, और ये जो एंकलेट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस स्टोरी में, because क्योंकि it represents, ये रिप्रेजेंट करता है, ये दिखाता है, प्रतिनिधित्व करता है Kannagi's love and loyalty to her husband. Kannagi का जो लव एंड लॉयल्टी था उसके हस्बैंड के लिए, उसके हस्बैंड का नाम था कोवलन, उसके लिए जो कन्नगी का लव एंड लॉयल्टी था उसे रिप्रेजेंट करता है ये एंकलेट। और इसी के कारण ये जो टाइटल है, इस टाइटल में जो एंकलेट आ रहा है the tale of an anklet, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। Even though Kovalan makes a mistake by falling in love with another woman, जबकि कन्नगी के जो हस्बैंड थे कोवलन, वो किसी और महिला के प्यार में पड़ जाते हैं, फिर भी Kannagi stays faithful to him, Kannagi उसके लिए फेथफुल रहती है। The anklet becomes a symbol of Kannagi's determination to seek justice for Kovalan's unfair death. So the title is significant because it shows how Kannagi's love and loyalty shape the story. और इस स्टोरी में जो एंकलेट है वो सिंबल बन जाता है कन्नगी के डिटर्मिनेशन का, जब वो ठान लेती है कि उसे अपने हस्बैंड की मृत्यु का, जो गलती उसने की ही नहीं थी उसके कारण उसे मृत्यु दंड दिया गया था, जो उसके साथ अन्याय हुआ था, उसके लिए जब वो न्याय मांगने जाती है किंग के पास, तो उस टाइम पे ये सिंबल बन जाता है कन्नगी के डिटर्मिनेशन का। और ये टाइटल इसलिए भी सिग्निफिकेंट है, इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये हमें दिखाती है कन्नगी के लव एंड लॉयल्टी को, जो कि इस स्टोरी को शेप देती है, मतलब कि इस स्टोरी को आकार देती है। इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे इस पोएम की ब्रीफ समरी को। Cilappatikaram is a famous old story from South India. तो ये एक काफ़ी फेमस ओल्ड स्टोरी है, काफ़ी पुराना स्टोरी है साउथ इंडिया का। It is about a man named Kovalan and his wife Kannagi. और ये स्टोरी किसके बारे में है? एक मैन और एक वुमेन जिसका नाम है कोवलन एंड कन्नगी, ये दोनों हस्बैंड वाइफ थे, इसके बारे में ये पोएम है। Kovalan falls in love with another woman.
और क्या होता है, कोवलन किसी और महिला के प्यार में पड़ जाता है जिसका नाम है Madhavi. And spends all his money on her, और अपनी सारी संपत्ति को वो माधवी पर लुटा देता है। बट लेटर, और उसके बाद ही रियलाइजेस his mistake, वो अपना मिस्टेक रियलाइज करता है and comes back to Kannagi, और वो कन्नगी के पास रिटर्न आ जाता है। Kovalan and Kannagi decide to start a new life in a city called Madurai. और अब कोवलन और कन्नगी की डिसाइड करते हैं कि वो लोग एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करेंगे मदुरई जाकर। मदुरई एक सिटी का नाम है। बट थिंग्स गो रॉन्ग, पर इसके बाद क्या होता है, जो चीज़ें होती है वो काफ़ी गलत मोड़ पर चली जाती है। Kovalan is wrongly accused of stealing the anklet of the queen Kopperundevi. तो मदुरई सिटी के जो रानी थी कोपरन देवी, इसका एक गोल्ड एंकलेट था और कोवलन पर यह इल्ज़ाम लगा दिया जाता है कि कोवलन ने ही कोपरन देवी के गोल्ड एंकलेट को चुराया है। And is killed by the Pandya king Nedunchezhiyan. तो वहाँ के जो किंग थे पांडुन जेलियान, उन्होंने उन्होंने कोवलन को उनकी रानी के गोल्ड एंकलेट को चुराने के जुर्म में उसे मृत्यु दंड दे दिया, even though he didn't steal anything, जबकि कोवलन जबकि कोवलन इनोसेंट था, उसने कुछ भी नहीं चुराया था। बट ये बात किंग नहीं जानता था और अनजाने में उसने सिर्फ इतना सुना कि उसने उसकी महारानी का एंकलेट चुराया और उसे उसने पनिश कर दिया। Kannagi is very sad and angry about what happened to her husband. और अब कन्नगी को जब ये बात पता चलती है तो वो काफ़ी दुखी होती है और काफ़ी गुस्सा भी आता है उसे जब उसे पता चलता है कि उसके हस्बैंड के साथ ऐसा हुआ। She decides to prove Kovalan's innocence, और वो ठान लेती है कि वो कोवलन के इनोसेंस को प्रूव करेगी। She goes to the king and asked him justice, और वो उस किंग के पास जाती है, किंग नेडुनजेलियान के पास जाती है और उसे न्याय मांगती है। The king explained her that Kovalan had stolen queen's anklet, that's why he was punished to death. और किंग उसे बताते हैं कि कोवलन ने उसकी महारानी का एंकलेट चुराया था, उसका पायल चुराया था, जिस कारण से उसे मृत्यु दंड दी गई है। But Kannagi knew the reality, पर कन्नगी को तो सच्चाई पता थी that her husband had not stolen anything as the gold anklet belonged to her. So Kannagi became furious and throws the another gold anklet too. Kannagi को तो ये सच्चाई पता थी कि उसके हस्बैंड ने कोई भी एंकलेट नहीं चुराया है, क्योंकि एंकलेट तो उसकी वाइफ कन्नगी का ही था। तो अब कन्नगी को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है और उसके पास जो दूसरा एंकलेट था उसे भी वह किंग के सामने फेंक देती है। The anklet was broken, और वो जो एंकलेट था वो टूट गया था। And all the rubies inside the anklet were scattered, और उस एंकलेट में जो भी रूबीज लगे हुए थे वो सारे स्कैटर्ड हो जाते हैं, वो सारे छितर बितर हो जाते हैं। इसके बाद क्या होता है, Queen Koparan Devi noticed the rubies as her anklet was made of pearls. तो अब जो क्वीन थी कॉपरन देवी, वो नोटिस करती है कि वो जो एंकलेट था कन्नगी के पास में, उसने जब उसे फेंका तो उसमें से रूबीज निकली, जबकि क्वीन का जो एंकलेट था उसमें पर्ल था। Thus it was prove that Kovalan was innocent. तो अब ये प्रूव हो जाता है कि कोवलन ने महारानी का एंकलेट नहीं चुराया था, क्योंकि वो एंकलेट तो उसकी वाइफ का था, उसने तो महारानी के एंकलेट को देखा भी नहीं था। The king feels guilty for what happened. अब किंग को गिल्टी फील होता है, दोषी फील होता है, क्योंकि उसने उसने एक इनोसेंट की जान ले ली थी। But Kannagi is still very upset. But पर कन्नगी जो है वो अभी भी बहुत ही ज़्यादा गुस्सा है और अपसेट है। She curses the city of Madurai. और अब कन्नगी सिटी ऑफ मदुरई को कर्स दे देती है, श्राप दे देती है। Because of her curse the city faces a big disaster and is destroy. और अब क्या होता है कि वो जो सिटी थी मदुरई सिटी, उसे एक बिग डिजास्टर का सामना करना पड़ता है, वहाँ पे आग लग जाती है और वो सिटी डिस्ट्रॉय हो जाती है। The story teaches us many things. और ये जो स्टोरी हमें बहुत कुछ सिखाती है। It shows us about love and loyalty between a husband and wife. और ये हमें बताती है लॉयल्टी एंड लव के बारे में एक हस्बैंड वाइफ के बीच। It also shows us that doing the right thing is important. और ये हमें ये भी सिखाती है कि इम्पोर्टेंट है सही चीज़ों को करना, even when things are hard. मुश्किल समय में भी हमें सही का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। And it tells us about the power of women's love and determination. और इसके साथ ही साथ ये हमें ये भी बताती है कि एक महिला के लव में और इसके डिटर्मिनेशन में कितना पावर होता है। Cilappatikaram is very old story. और ये जो पोयम है cilapattikaram, ये काफ़ी ओल्ड है, बहुत ही ज़्यादा प्राचीन है। It but its lessons are still important today. पर इसका जो लेसन्स है वो अभी भी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, मायने रखता है। It reminds us to be honest. और ये हमें ऑनेस्टी सिखाती है, लॉयल्टी सिखाती है and fair in our life. और हमें अपने लाइफ के साथ में फेयर रहना चाहिए। और ये सारी चीज़ें हमें इस पोएम में सीखने को मिलती है। कन्नगी ने सिटी ऑफ मदुरई को जब श्राप दिया था तो उसके बाद क्या होता है, गॉडेस ऑफ मदुरई जिसका नाम है मीनाक्षी, वो अपीयर होती है कन्नगी के सामने और वह कन्नगी को जैन लॉ ऑफ कर्मा के बारे में बताती है। वह उसे एक्सप्लेन करती है। गॉडेस मीनाक्षी कन्नगी को बताती है कि पिछले जन्म में कोवलन का नाम भरत था और वह किंग वसु के लिए काम करता था। एक दिन भरत ने एक व्यापारी जिसका नाम संकामन था उसे वह स्पाई समझ लेती है और गलती से किंग वासु से उसे मौत की सजा दिलवाता है।
इस तरह से कोवलन से अनजाने में एक इनोसेंट की जान ले ली जाती है। संकामन की पत्नी, जिसका नाम नीली था, कन्नगी की तरह ही पतिव्रता थी और वह अपने पति की मृत्यु से बहुत ज़्यादा दुखी थी और वह क्रोध में आकर भरत को श्राप दे देती है कि जैसे आज नीली के साथ हुआ वैसे ही एक दिन भरत और उसकी वाइफ के साथ होगा। उसके बाद नीली सुसाइड कर लेती है। यहाँ पर एक मैसेज है कि इस जन्म में हम लोग जो कुछ भी कर्म करते हैं, फिर चाहे वो पाप हो या पुण्य, इसका फल हमें अगले जन्म में मिलता है। ठीक उसी तरह इस जन्म में अगर हमारे साथ कुछ अच्छा हो रहा है तो यह हमारे पिछले जन्म का पुण्य का फल है, और अगर कुछ गलत हो रहा है तो यह हमारे पिछले जन्म के पापों का ही फल होता है। कुछ लोग सोचते हैं कि इस जन्म में वह सब कुछ अच्छा अच्छा कर रहे हैं तो फिर भी उन्हें दुख क्यों मिल रहा है, तो ये उनके पिछले जन्म के पापों का फल होता है। खैर, इसके बाद गॉडेस ऑफ मदुरई, जिसका नाम मीनाक्षी बताया हमने, कन्नगी से कहती है कि अब नीली का श्राप खत्म हो गया है और अब वह 14 डेज के बाद अपने पति कोवलन से फिर से मिल पाएगी। अब कन्नगी क्या करती है, वह मदुरई सिटी को छोड़कर चेरा किंगडम चली जाती है। कोवलन वहां कन्नगी को भगवान इंद्र के चैरियट में लेने आता है और वे दोनों स्वर्ग की ओर जाते हैं और कन्नगी एक गॉडेस बन जाती है। वहाँ के कुछ लोग इस घटना को देखते हैं और वह चेरा किंगडम के किंग सेंगुटुवन को इसके बारे में बताते हैं। सेंगुटुवन की वाइफ क्वीन वेनमल सेंगुटुवन से कहती है कि वह कन्नगी की मूर्ति बनवाए और उसकी पूजा करे। सेंगुटुवन हिमालयाज से पवित्र पत्थर मंगवाता है और वह उसी से कन्नगी की मूर्ति बनवाते हैं। अब गॉडेस कन्नगी धीरे-धीरे गॉडेस पट्टिनी के नाम से भी प्रचलित हो जाती है और फिर धीरे-धीरे अदर किंगडम्स के किंग भी कन्नगी को गॉडेस मानने लगते हैं और उसकी पूजा करना शुरू कर देते हैं। अब हम लोग डिस्कस करेंगे इस पोएम की थीम्स को, जिसमें से पहला थीम है love and betrayal. The story explores the complexities of love and loyalty through the relationship between Kovalan, Kannagi and Madhavi. तो ये जो तीन कैरेक्टर है हमारे, कोवलन, कन्नगी और माधवी, इन तीनों कैरेक्टर्स के जरिए यहाँ पे जो हमारे पोएट हैं Ilango Adigal, उन्होंने इन तीनों कैरेक्टर्स की मदद से रिलेशनशिप की कॉम्प्लेक्सिटीज़ को हमें समझाने की कोशिश की है। फिर हमारा नेक्स्ट पॉइंट है justice and revenge. Justice means होता है न्याय और रिवेंज मीन्स होता है प्रतिशोध। Kannagi's quest for justice after Kovalan's wrongful execution highlights themes of vengeance and retribution. तो कन्नगी जो रिक्वेस्ट करती है किंग के पास में न्याय के लिए, जब किंग ने उसे मौत की सज़ा दे दी थी, तो ये चीज़ हाईलाइट करती है प्रतिशोध को, क्योंकि इसके बाद कन्नगी मदुरई सिटी को श्राप दे देती है क्योंकि किंग ने उसे, क्योंकि किंग ने उसके पति को उस गलती की सजा दी थी जो गलती उन्होंने की ही नहीं थी। उसके बाद नेक्स्ट है morality and ethics. The epic delves into questions of right and wrong, morality and the consequences of one's actions. और ये जो epic poem है इसमें हमें देखने को मिलता है, इस पोएम में क्वेश्चन राइज होता है राइट एंड रॉन्ग के बीच में, मोरालिटी के बारे में और किसी के कार्यों का क्या परिणाम हो सकता है, ये सारी चीज़ें हमें इस पोएम में देखने को मिलती है। फिर लास्ट में हमारा conclusion, Cilappatikaram is a timeless masterpiece. ये जो पोएम है cilapattikaram, ये एक टाइमलेस मास्टरपीस है। टाइमलेस मीन्स होता है जो फैशन के साथ, जो समय के साथ में बदले नहीं, वो परिवर्तित ना हो। That continues to captivate readers with its rich storytelling, vivid characters and profound themes. और ये जो पोएम है ये रीडर्स को अपनी तरफ कैप्टिवेट करती है, आकर्षित करती है अपने रिच स्टोरी टेलिंग से, अपने समृद्ध स्टोरी टेलिंग की जो कला है उसके कारण, और इसमें जो वाइविड कैरेक्टर्स है, जो विभिन्न विभिन्न प्रकार के कैरेक्टर्स है, और इसकी जो प्रोफाउंड थीम्स है, जो गहरी थीम्स यहाँ पे यूज़ की गई है, उन ये सारी चीज़ें cilapattikaram को और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाती है। It remains an important cultural and literary, और ये जो पोएम है ये काफ़ी महत्वपूर्ण सांस्कृतिक और साहित्यिक ट्रेजर है, ये एक खजाना है, offering insights into ancient Tamil society and human nature, जिससे हमें एंशिएंट तमिल मतलब कि प्राचीन तमिल सोसाइटी के बारे में जानकारी मिलती है, वहाँ के लोगों के नेचर के बारे में, वहाँ की सोसाइटी के बारे में, वहाँ के लोगों के बारे में हमें इस पोएम cilapattikaram से पता चलता है। यहाँ पे हमारा आज का वीडियो खत्म हुआ। उम्मीद है आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही हो। इसके नोट्स आपको Telegram चैनल पर मिल जाएंगे। And thank you for watching the video.